नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Khabro ka Bazar में। दोस्तों, वीरवार की रात यानी 13 अक्टूबर को कैलिफोर्निया की किसी private democratic fund raising party में American president mister Joe Biden ने कुछ ऐसा बोल दिया जिसे सुनकर पूरे पाकिस्तान में हड़कंप मच गया। उन्होंने अपनी बातचीत के दौरान यह कह दिया कि मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान दुनिया का सबसे खतरनाक देश है, जिसके पास न्यूक्लियर बॉम्ब तो है, परंतु उसकी सेफ्टी और सिक्योरिटी का कोई अता पता नहीं है। आइए समझने की कोशिश करते हैं इस कमेंट के पीछे के असली कारण को। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि वॉशिंगटन और पाकिस्तान के संबंधों में पिछले साल भर से काफी खटास आ चुकी है। हालाँकि पाकिस्तान ने यूएस की पूरी मदद की थी जरूरी सामान और उनके सैनिकों की आवाजाही के लिए पाकिस्तान की जमीन के इस्तेमाल के लिए अफगानिस्तान में चल रही जंग के दौरान, पर कहीं ना कहीं अमेरिकी अधिकारियों को ये बात अच्छे से मालूम है कि इस्लामाबाद के पावरफुल सैन्य और खुफिया तंत्र ने भी तालिबान की सहायता की है, जो अमेरिकी सेना के हटने के बाद सत्ता में आ गए। हालाँकि अभी कुछ ही समय पहले अमेरिका ने 450 मिलियन यूएस डॉलर का पैकेज पाकिस्तान को देने का घोषणा की थी एफ सिक्सटीन जेट के रखरखाव और उसके पुर्जे खरीदने के लिए। इस घोषणा के पीछे बहुत बड़ा कारण था भारत और रशिया की नजदीकियां। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि रशिया के ऊपर इतने सारे सैंक्शन लगने के बावजूद इंडिया रशिया से ऑयल खरीद रहा है और जिसकी पेमेंट इंडिया लोकल करेंसी में कर रहा है। इंडिया और रशिया की बढ़ती नजदीकियों की वजह से यूएस ने पाकिस्तान के सर पे हाथ रखा। पर दोस्तों, झूठ के जितने भी पर्दे पड़े हो आंखों पर, सच्चाई सामने निकलकर आ ही जाती है। और दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति के इस कमेंट के बाद पाकिस्तान में हड़कंप मच गया। पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो ने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि मैंने इस मुद्दे पर प्राइम मिनिस्टर से बात की है और हम यूनाइटेड स्टेट के एम्बेसडर के साथ एक ऑफिशियल मीटिंग करेंगे। और साथ साथ उन्होंने यह भी कहा कि मैं सरप्राइज्ड हूँ प्रेसिडेंट बाइडेन के इस बयान पर। मुझे ऐसा लगता है कि ये बयान किसी गलतफहमी की वजह से दिया गया है। बाद में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट करा और कहा कि हम एक जिम्मेदार देश हैं और हमें गर्व है कि हमारे परमाणु हथियार सुरक्षित हाथों में हैं। हम सभी सुरक्षा उपायों को बहुत गंभीरता से लेते हैं।